नमस्कार, Today Bihar News देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ प्रकाश सिंह। चारा घोटाले मामले में सजायाफ्ता आरजेडी चीफ व बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Lalu Prasad Yadav को अब अगले छह सप्ताह बाद जमानत मिल सकता है। झारखंड हाईकोर्ट में अगले छह सप्ताह बाद अब सुनवाई होनी है, लेकिन इस बीच आज ही सुनवाई टली है। Lalu Prasad Yadav ट्विटर और फेसबुक पर एक्टिव है। आरजेडी चीफ Lalu Prasad Yadav ने एक कविता साझा किया है अपने फेसबुक पोस्ट पर और पोस्ट के जरिए उन्होंने बताया है किस तरीके से एक राज्य के राजा की कहानी, किस तरीके से राजा की ओर से पहले प्रजा के लिए टैक्स वसूलने की प्रक्रिया शुरू की गई, फिर अब जब प्रजा टैक्स देना शुरू कर दी तो विरोध ना होने पर एक से दो, दो से तीन, तीन से चार टैक्स बढ़ाते गए, कोरे भी जोड़े गए। जरा सबसे पहले आप पढ़िए Lalu Prasad Yadav का वो कविता जो Lalu Prasad Yadav ने आज अपने फेसबुक पोस्ट कर लिखा है।
एक बार एक राजा को ये जानने की दिलचस्पी हुई कि उसकी प्रजा में कौन लोग एक जागरूक और सजग नागरिक हैं और कौन नहीं। उसने अपने सलाहकारों से मंत्रणा की कि आखिर कैसे जागरूक नागरिकों की पहचान की जाए। किसी ने सलाह दी कि आप पूरी प्रजा का एक रुपये का टैक्स लगा दीजिए और ये टैक्स जमा करना सबके लिए ज़रूरी कर दीजिए। राजा को ये सलाह अच्छी लगी। राजा ने आदेश जारी कर दिया कि अमुक तिथि तक सभी लोग एक रुपये का टैक्स राजकोष में जमा करें। राजा सोच में था कि क्या कितने लोगों को इस आदेश के बारे में पता चल पाएगा। आखिर कितने लोग इतने जागरूक हैं कि राजा द्वारा लिए गए फैसलों और आदेशों की जानकारी रख सकें और इसका पालन कर सकें। राजा को ये भी उम्मीदें थी कि जो सबसे जागरूक और सजग होंगे उन्हें ना केवल सिर्फ इस आदेश के बारे में पता चलेगा, बल्कि वो हमारे फरियाद लेकर भी आएंगे, इस टैक्स को हटाने का हमसे अनुरोध भी करेंगे। एक दिन बीता, दो दिन बीता, तीसरा दिन भी बीत गया। टैक्स तो बहुत लोगों ने भरा, मगर राजा के पास उस टैक्स के विरोध में फरियाद लेकर कोई नहीं आया। राजा ने सोचा कि शायद ये टैक्स बहुत कम है, लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, सब लोग आसानी से टैक्स दे पा रहे हैं। फिर राजा ने टैक्स बढ़ाकर दो रुपये कर दिए, मगर फिर भी लोगों का टैक्स देना बदस्तूर जारी रहा। विरोध का कहीं भी कोई सुर नहीं, कोई फरियाद लेकर नहीं आया राजा के पास, लोगों का टैक्स देना जारी रहा। राजा ने टैक्स बढ़ाकर तीन रुपये, फिर तीन से चार, चार से पाँच रुपये कर दिया, मगर फिर भी लोगों का राजकोष में टैक्स देना जारी रहा। हार कर राजा ने फैसला किया कि सभी प्रजा को न सिर्फ पाँच रुपये टैक्स देने होंगे, बल्कि टैक्स जमा करने के बाद उन्हें दो कोड़े भी खाने होंगे।
कोरे मारने के लिए सिपाहियों को तैनात किया गया। लोग टैक्स जमा करते थे, दो कोड़े खाते थे और अपने घर जाते थे। राजा इंतजार कर रहा था कि अब लोग उनके पास आएंगे, उनसे फरियाद करेंगे कि महाराजा, प्रजा कराह रही है, ये टैक्स और साथ में ये दो कोड़े खाने का नियम हटाइए। और सच में कुछ लोग राजा के दरबार में पहुंच गए अपनी फरियाद लेकर। राजा ने पूछा, बोलो क्या शिकायत है तुम्हारी? उन लोगों ने कहा, महाराज हमें बहुत परेशानी हो रही है टैक्स देने और कोड़े खाने में। आपने कोड़े मारने के लिए बहुत कम सिपाहियों को नियुक्त किया है, इस वजह से लाइन बहुत लंबी हो जाती है। हम आपके पास से फरियाद लेकर आए हैं कि आप कोड़े मारने के लिए ज़्यादा सिपाहियों को नियुक्त कीजिए ताकि लाइन लंबी न लगे और प्रजा को टैक्स जमा करने और कोड़े खाने में कोई परेशानी न हो। ये कहानी पूरी तरीके से काल्पनिक है और इसका आज की हालात और हालिया किसी भी घटना से कोई संबंध नहीं है।
तो चारा घोटाले मामले में सजायाफ्ता आरजेडी चीफ Lalu Prasad Yadav फिलहाल रिम्स में इलाजरत है, लेकिन Lalu Prasad Yadav बिहार के सियासत पर भी अपनी नजरें बनाए हुए हैं। तभी तो लगातार Lalu Prasad Yadav के जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मों पर उनके अकाउंट हैं, ट्विटर, फेसबुक के, उसके जरिए बिहार की मौजूदा नीतीश सरकार पर लगातार आरजेडी चीफ Lalu Prasad Yadav हमलावर दिखते हैं। आप Today Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।